असलाम अलेकूम आज हम अपने जूफी फूड में बनाने वाले अंडा और ब्रैड का एक यूनिक और बहतरीन से नाश्ता अगर आप सादा अंडा ब्रैड खाखा के बोर होगें तो आप इस तरीके से बनाईए तो कुछ नया आपको लगेगा और बनाया मैंने छोटा सा व् मैंनी ड़ेटी तो यहा निचोड कि वहल् Jourफी यहां में 20-ादि का यूचो वोगेता तक हम नचोड़ा जम औरकर ऑपने ग्रेट ज़ेकर इसे अपने शजाम रखाली अपने उनर्म को आप सालेके साहितig और अपकर गार सब्सक्ता यहां नार्म नृट सादा बिल चाएं और मेरी वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो लाइक शें सब्सक्राइब करना ठीक है अंडे अच्छे से मैंने दोनों घिस दिया आप इसमें कुछ सब्सिया डाल देते हैं तो यह कैपसिका में हरी मेर्ची हरा धनिया और प्यास है अपकुछ और गाज और पत्तागों दोना और कुटा काली मेजब डालें पेंच ऑफ हो थोड़ा डालेंगे अ मिर्च कुटावा धनिया अधा चमच गुटी लाल मिर्च और इसको है सारी मिसाले डाल चुके थोड़ा से मैं की वाइट साल्ट तेस्ट की ऊपर क्योंकि ब्लैक भी गया चाट मसाले वी तो साले अंडे ब्रैड इन सब को एक जान कर लेंगे तो यह देखिए तो जादा टाइम बिल्कुल भी नहीं लगता है हर चीज पकी हुए तो नहीं नहीं वक्त लगेगा और फटाफट से हमारा नाश्टा बनकर तयार हो जागा तो देखिए बच्चों के लिए काफी अच्छा सब्सक्ताइप बन भूब काफी और इस यह रागा नहीं टवर्ट यहुई हंदा रुप मेर्ड में तो दिखाया क्वाब संदे का बनावारniej रहें तो ने कभाब सेक्थेशाल टालें तो थाय हृः्ट की में तिये दालें तो देखदे रावाओ कोवाब डेल डालें टया सकते तो देखें च् bize 201-20理न अजिए इस तरीके से इसको और हमें तेजगाइस पेश को पाइस काता है किम खेश किल का रहना है क् Seriously तो देख अप्स हमें पर दिए पाइस के frogyunde नियुग में कर दें अब तरीके से तो प्राइस सब्सक्रार हो टरंब आपने इसाफ कोड़ लिए करейств करो हिस में मैं उसको कर दो आप अपने आंखों के हिसाब से कर लेना जैसे आपके आंखों पसंद है जबान तो बाद में जाएगा तो अपने सारे कवाब से एक लेंगे निकाल लेंगे अब इसको ग्रीन चटनी के साथ सौस के साथ अच्छा मीठी गुड़ और इमली की चटनी के साथ कि दिखा सकते हैं बहुत ही जादा मजे के लगेंगे तो देह कि हम सब ने बहुत ही मज़े से इंज्वाइगे लेकिन जादा नहीं मिले लेकिन कोई बात नी फुर दो भारा बना लेंगे घर की बात है ठीके सारी को आप मैंने निकाल लें अब हम तो इसे निगा रिए कर दम बन कर सकारा को इदो अब नियों कि अश् confidence in inna. चोन सो फुरो मिलता है दिल को सुखुन मिलता है तो देखिए मगर चोटी है थीकाल अब चलते है तो देखे फड़ा फट से अब हम जा रहे हैं उसके घर की तरफ को तो देखे हमारे घर से बार निकलने में पाँच मिनिट लग जाते हैं कि लिए अब हमें इतना ही लंबा हमें चलना पड़ता है ठीक है ना तो काफी तो इनाए अदर आगे-अगे जारे हैं पीछे से उनकी वीडियो बना रही हूं और वहां जाके हमने मोमोज वगएरा इंजॉय के बाहर जाके वह हम बाहर गए थे खानी के लिए ठीक है तो देखे हम टिद्री में बैट गया हूं इनाय के छोटे से कटेवे बाल आ गया रहे हैं वह बाहर उसको अज़स्ट कर रही है और अब हम चल पी रहे हैं यह देखे इसकी बेटी की चाली बन कर दिखा रहा था मुझे कित्ता ही तरह रहा है और इनाय हस रही थी और फिर शाम हो गई बाते करते हमें पता ही नहीं चला फिर हमारा जो यह शाहिन का जो आइडिया बनाता कि हम अन्नागा डोसा खाने चलते बढ़ आप वो अन्न नागा डोसा खतम हो चुका था इडली डोसा असा खाने काने अथे वो खटम हो चुका तो हम फिर आगे में तो हमारे खर के पास ही कालका जी है तो हम अन्डे है पहुर आपको फिर ममोच घंड के लिए शाह ceremonका यह बहुत तो तो चलिए खाते हैं तो हम यहां पर डिस्कुर्शन कर रहे हैं कितना क्या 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 खाएगा तो भाई उसने हमें ट्रेट दी आज उसकी तरह से पाटी हुए हमने कोई घर चानी है तो देखे फड़ावर से मैं बच्चों को लेकर गई कि आप सीट ले लो क्यों कि यह बहु मुझे शर्म आती है तो मैं मेरा काम है तो मैं ही कर ले तो मैं फटाफट से थोड़ी सी बेशर्माई से गई शर्म तो लगती है लेकिन हम गए थोड़ा सा भाई मत रखनी है मैं अपना चैनल चलाना तो मैंने जल्दी से वीडियो बना ली और यहां पर सारा मारा और तो समझा दिया क्या क्या लाना तो मेरा अच्छे से समझ गे सब चीज लिया वह और अब हमने खाना स्टार्ट कर दें बहुत ही गरम और एकदम सही मोमोस तो देखे मैं इसको मैं आपको खोल के दिखाती हूं वैसे सही थे ज्यादा अंदर फिलिंग नहीं थे पनीर के मोमोस तो मैंने उसको क्या कहते है वेज मोमोस खोल के देखा था हैदर ने सोचा में जब तक वो लेने गया था पैपसी थंड़े होगा लेकिन मेरे बेटने गरम गरम मूह में डाल लिया और यह मैं चटनी लपेट तो मैं आपको बड़ा ही फैंसी सा मोमोस बना के तो हमने तो इंजोई कर ले आप भी कर लेना कर दिल कर तो भाई बहार से लाकर खाले और जब मैं बताओंगी तो बना के का लिए खत्म तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना दूआओं में याद रखना आप बाई